हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं CUET के एंट्रेंस टेस्ट के एडमिट कार्ड के बारे में बात करने वाले हैं। CUET के एंट्रेंस टेस्ट का एडमिट कार्ड आपको कैसे डाउनलोड करना है और कब डाउनलोड कर सकते हैं, ये हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। और दूसरी चीज़, CUET के आपको काउंसलिंग के फॉर्म्स कब कब भरने हैं, ये भी हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। सबसे पहले कुछ यूनिवर्सिटीज़ के जो CUET के काउंसलिंग के फॉर्म्स है वो जो है अभी भी ओपन है। यहाँ पर आप जब यूनिवर्सिटीज़ की लिस्ट में देखेंगे तो मैं आपको बता दूँ किस किस के काउंसलिंग फॉर्म्स जो है ओपन है। देखिए AMU के जो है काउंसलिंग फॉर्म्स ऑलरेडी रिलीज़ हो गए हैं। जामिया मिलिया इस्लामिया के जो काउंसलिंग फॉर्म्स है वो ऑलरेडी रिलीज़ हो गए थे CUET के, और अब क्लोज भी हो गए हैं। लेकिन अभी CUET PG के ओपन हैं, UG के भी जो है वापस ओपन होने के चांसेस हैं। और अगर हम बात करें और किसके जो है एडमिशन फॉर्म्स ओपन है, दयालबाग एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स, इसके भी जो है काउंसलिंग के फॉर्म्स ओपन हैं। एक एक करके जो है जितने भी, ये रहा दयालबाग एजुकेशनल इंस्टीट्यूट, इसके भी एडमिशन फॉर्म जो है आपको ध्यान रखना है, सेपरेट यूनिवर्सिटीज़ का रजिस्ट्रेशन भी करना है। इसके फॉर्म फिल करने की जो लास्ट डेट है वो है 30 अप्रैल तक के आप इसका रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं, आपको एडमिट कार्ड हर यूनिवर्सिटीज़ का आपको अपडेट किया जाएगा, वीडियो बना के आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे जब आप होम वाले सेक्शन में आएंगे, इस वाले ऑप्शन पे आप जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है आपको सारी चीज़ें देखने को मिल जाएगी, इन्फॉर्मेशन, यूनिवर्सिटीज़, कोर्सेज, जो भी डाउनलोड करने के लिए आपको होगा वो आपको इसी साइट्स पर जो है देखने को मिलने वाला है। तो यानी आपको अगर कुछ भी देखना है कि आपका एडमिट कार्ड से रिलेटेड नोटिफिकेशंस कब सारा, यहाँ पे आप सबसे पहले कैंडिडेट एक्टिविटी में लॉगिन वाले ऑप्शंस पे आपको जो है जाना है। जब आप लॉगिन वाले ऑप्शंस पे जाएंगे तो यहाँ पर आप अपना एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड फिल करेंगे और यहाँ पर ये जो सिक्योरिटी पिन दिया हुआ है यहाँ पर फिल करके लॉगिन वाले जब आप ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे तो वहीं पर आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। लेकिन अभी तो एडमिट कार्ड नहीं आया है। एडमिट कार्ड आपका कब आएगा? एडमिट कार्ड जो है आपका एग्ज़ाम से जो है वन वीक पहले आ जाएगा। लेकिन किस सिटी में आपका एग्ज़ाम्स होना है वो आपको इस मंथ के एंड में ही जो है देखने को पत मिल जाएगा। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। यहाँ पर आपको सारी चीज़ें जो है इस नोटिस में भी आप जो है देख पाएंगे, सारी डेट्स यहाँ पर जो है बताई गई हैं, किस दिन आपका जो है क्या-क्या चीज़ें हैं। तो अनाउंसमेंट जो है आपके सिटी ऑफ एग्जामिनेशंस की वो 30 अप्रैल को हो जाएगा, आपको पता चल जाएगा कि किस सिटी में आपका एग्ज़ाम्स हैगा। और एडमिट कार्ड जो है आप इसी पोर्टल पर ध्यान पर, ठीक है। बाकी जैसे ही रिलीज़ होंगे, जिस जिस यूनिवर्सिटीज़ का फॉर्म आएगा आपको सब अपडेट कर दिया जाएगा। Thank you.